कि दो क्या दे बोला कोशन में if f of x square minus 6x plus 6 plus f of x square minus 4x plus 4 equals to 2x for all x belongs to r then f minus 3 plus f9 minus f5, f1 की value कितनी होगे हमें से पूचा गया ठीक है तो देखा हमें क्या दिया हुए हमें दिया हुए f of x square minus 6x plus 6 plus f of x square minus 4x plus 4 की value कि दे रही है हमें 2x हमको दे रही है ठीक है तो इसको लिखूंगा में f of x minus 3 का whole square तो यह लिखा दू कितना है x square plus 9 minus 6x plus 9 है तो minus 3 और करना पड़ेगा plus f of यह तो देगा x minus 2 का whole square equals to 2x ठीक है तो अब में रखूंगा at x equals to 1 1 रखूंगा x तो कितना देगा 2 का square minus 1 f1 plus यह भी f1 f1 plus f1 equals to 2 तो यहां से कितना देगा 2 f1 is equals to 2 तो f1 की value कितना जाएगी 1 आ जाएगी ठीक है अब देगा हमको क्या चाहिए f of minus 3 चाहिए ठीक है f of minus 3 करने के लिए इसको में 0 कर दूंगा तो x के में 3 रखूंगा 1 x is equals to 3 कितना जाएगा f of minus 3 plus f of 1 is equals to 6 तो यहां से कितना जाएगा f of minus 3 plus 1 equals to 6 f of minus 3 की value कितना जाएगी 5 आजाएगी अब मुझे को यहां चाहिए f of 9 के लिए में क्या रखता हूं x से जाएगा 5 रख दूंगा तब यहां पर 9 बनेगा चीक है तो at x equals to 5 at x equals to 5 5 रख दूंगा तो यहां कितना जाएगा 2 का square minus 3 is 1 f of 1 plus f of 9 is equals to कितना जाएगा यहां से 5 रखा तो 10 ठीक है तो यहां से f9 की value कितना जाएगी 9 क्योंकि f1 की value 1 है हम से क्या पूछा गया है f of minus 3 plus f9 minus 5 f1 हम से क्या पूछा गया है now f of minus 3 plus f of 9 minus 5 times f1 की value पूछी गई है f minus 3 की value 5 plus f9 की value 9 minus 5 into 1 तो यह कितना जाएगा 5 minus 5 से cancel 9 तो रखा जाएगा 9 ठीक है तो रखा जाएगा 9 तो